आयुर्वेद में कहा गया है कि स्वास्थ्य से स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य रोग विमोक्षणम च। आयुर्वेद एक ऐसी चीज़ है जो हर व्यक्ति को स्वस्थ व्यक्ति को स्वस्थ बनाए रखने के हज़ारों तरीके हैं हमारे आयुर्वेद में वर्णित, जिससे हम हर व्यक्ति को स्वस्थ बनाए रख सकते हैं। और जो अस्वस्थ है उसको तो हम स्वस्थ करते ही करते हैं। स्वस्थ बनाए रखने के लिए नियम संयम, उचित आहार विहार और दैनिक दिनचर्या जो कि बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, केवल अगर हम चाहें तो उसी से पूर्ण रूप से स्वस्थ बने रह सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज दैनिक दिनचर्या के बारे में ही बताना चाहूँगा कि आज क्या दैनिक दिनचर्या हर व्यक्ति की होनी चाहिए और केवल उस दैनिक दिनचर्या को अगर फॉलो कर ले तो वो आदमी पूर्ण रूप से स्वस्थ बना रह सकता है। तो मैं ये बताना चाहूँगा, प्रातःकाल सबसे पहली चीज़ तो अगर संभव हो सके तो ब्रह्म मुहूर्त कहा जाता है। प्रातःकाल कम से कम चार बजे ना उठें तो पाँच बजे उठें, पाँच बजे ना उठें तो छः बजे कम से कम उठें और प्रातःकाल उठते ही मैं तीन चार ग्लास पानी पीने की आदत डालें और प्रातः भ्रमण करने के लिए निकलें और लौट के आके फिर प्राणायाम योग करें। फिर उसके बाद जब लौट के आएँ तो पाँच छः तुलसी की पत्ती, पाँच छः नीम की पत्ती का सेवन करें। उसके बाद अपना बैठ के प्राणायाम योग बराबर जो है नियमित ये अपने उसमें रखें, ये करें। फिर उसके बाद ये सब करने के बाद, प्राणायाम योग करने के बाद फिर अपने संपूर्ण शरीर की जो है वो पूरे अंग की मालिश करें। मालिश के लिए तेल जो है वो बहुत उपयोगी है। इसमें हमारा सरसों का तेल है और तिल तेल है, बादाम का तेल है, ऑलिव ऑयल है, तो ये सारे तेल हैं। कोई भी एक तेल इससे पूरा शरीर का अभ्यंग करें। अभ्यंग करने के बाद अगर थोड़ी सी धूप दिख रही है तो धूप में उसमें जो है बैठ के थोड़ा सा पसीना निकालें और अन्यथा जैसे पंचकर्म सेंटर अगर आसपास है तो वहाँ पे जाके खुद दूसरे से मसाज कराएंगे तो वो बहुत फ़ायदेमंद होगा। तो उससे मसाज कराने के भाप भाप लें। भाप से पूरा जड़ी बूटियों की भाप रहती है जिससे शरीर में कांतिमय बनी रहती है। और वैसे भी साधारण तौर से अगर आप मसाज कर रहे हैं तो इससे त्वचा जो है अपने शरीर की, मुख की त्वचा, सबकी जो है वो सारी चीज़ें जो है कांतिमय बनेंगी और शरीर, हड्डी सब मजबूत होगा। उसके बाद फिर स्नान करें। ये स्नान करने के बाद फिर मोटी टॉवल, रोएदार टॉवल या कुछ ऐसी उस टॉवल से खूब रगड़ रगड़ के अपना बदन पोंछें, जिससे कि स्किन का सर्कुलेशन अच्छे से और तेज़ हो जाए। तो उसमें जो है पूरा सर्कुलेशन जब प्रॉपर होता है तो रक्त का संचार अच्छा होगा तो त्वचा कांतिमय बनी रहती है। फिर उसके बाद जो है मुंह धोने का तरीका क्या होना चाहिए, ये भी दैनिक दिनचर्या में है। मुंह में पूरा कुल्ला भरिए, ऐसे करके पूरा वो करिए। उसके बाद बीस पच्चीस बार आँख पे पानी डालिए, शीतल जल डालिए और मुंह में कुल्ला भरा रहना चाहिए, पूरा मुंह फूला रहना चाहिए। उसके बाद धोने के बाद वही हाथ पे ऊपर ले जाइए और कान का पूरा अच्छे से मसाज करिए। इससे क्या होगा, पूरे शरीर का पूरा ये ऊपर अधोभाग पूरा हमारा बिल्कुल ठीक हो, हो जाएगा। फिर उसके बाद उंगली से अगर आप चाहते हैं कि पूरा आपका दांत जो है आपकी ज़िंदगी के साथ बना रहे, दांत में कीड़े ना पड़ें, बिल्कुल पूर्ण रूप से आप स्वस्थ बने रहें, उसके लिए आप उंगली से पूरा मसूड़े का अच्छे से मसाज करें, पहले उंगली से, फिर उसके बाद आपने अंगूठे से पूरा अंदर तलवे को खूब अच्छे से मसाज दीजिए, दबा दबा के उसका मसाज करिए। फिर उसके बाद कुल्ला करिए और ये करने के बाद फिर आप जो है मुँह, आँख जो धो रहे हैं वो आँख धोने के बाद नाक को पूरा वो करिए। ये बहुत कम लोग करते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है। नाक एक ऐसी चीज़ है जो हमारी मस्तिष्क की रूट है, मस्तिष्क की जड़ है। अगर ये नियम से अगर हम करते रहेंगे तो हमारे मस्तिष्कगत कोई भी रोग हमारे शरीर में नहीं आने पाएगा और हमारी न सिर दर्द होगा, ना माइग्रेन होगी, न कोई भी तकलीफ़ नहीं होगी और इससे जो है याददाश्त भी बढ़ेगी काफ़ी। ठीक है, तो ये चीज़ आपको बराबर नियमित करनी है। फिर उसके बाद खाने में अब हम बताना चाहेंगे, स्नान हो गई, मुंह धोने का तरीका हो गया। फिर उसके बाद खाने का तरीका, फिर अपना नहा धो के आप ध्यान योग करके फिर उसके बाद नाश्ता जब करते हैं तो नाश्ते में क्या करना है, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, दैनिक दिनचर्या में आपको अपने साथ रखनी है। प्रातःकाल अगर सेब उपलब्ध हो तो सेब का सेवन करिए, एक सेब का। फिर उसके बाद प्रातःकाल आप नींबू, एक गुनगुने गर्म पानी में नींबू का रस निकाल लीजिए और एक चम्मच शहद डाल के प्रातःकाल उसका उठते ही इसका सेवन कर सकते हैं। उसके बाद नाश्ते में आपको नाश्ते के साथ एक गिलास मट्ठा, उसमें भुना हुआ जीरा, काला नमक उसमें डाल के मिला के अच्छे से धीरे धीरे सिप करते हुए पीना है, क्योंकि पानी भी अगर कोई चीज़ पी भी रहे हैं तो उसको बहुत इत्मीनान से पीना है। मुंह का सिलावा जो होता है वो बहुत ही उपयोगी होता है। उस मुंह के सिलावों के साथ जो है उसको धीरे धीरे मुंह में रख के उसके बाद धीरे धीरे निगलते जाइए। फिर उसके बाद ये फिर उसके बाद भोजन में हम बताना चाहेंगे तो भोजन में हरी सब्जियों का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है, क्योंकि हमारा शरीर जो है क्षारीय तत्वों से बना हुआ है। क्षारीय और अम्लीय तत्व होते हैं, तो क्षारीय तत्व हमारे शरीर में ज़्यादा होते हैं, इसलिए हमको क्षारीय तत्वों का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। तो क्षारीय तत्व हमारे फल, फूल और सब्जियां हैं, तो अधिक से अधिक उसका सलाद का, हरी सब्जियों का, और जहाँ तक हो सके अगर बॉयल्ड करें तो बहुत अच्छी सब्जियां बनती हैं। जीरे का छौंक लगाएं, मेथी का छौंक लगाएं, अजवाइन का छौंक लगाएं, इस सब छौंक लगा के इसको अगर सेवन कर रहे हैं भोजन का तो हमारी पाचन तंत्र भी जो है बहुत अच्छा बना रहेगा और हमारे चेहरे पे, हमारे शरीर में जो है तेज एक आएगा। तो ये एक तरह हो गया। फिर उसके बाद प्रातः काल का भोजन बहुत ज़रूरी है, दैनिक दिनचर्या में ज़रूर रखें। कम से कम नौ दस बजे तक, आठ बजे से दस बजे तक एक भोजन, अपना अच्छा भोजन जो हैवी भोजन कहा जाता है वो ज़रूर लें, क्योंकि रात भर हमारा पेट खाली रहता है। तो इस समय अगर हम खा लेंगे तो ये हमारे शरीर को पूरे दिन बहुत शक्ति प्रदान करता है। और उसके बाद जो है दोपहर का भोजन जहाँ तक हो हल्का होना चाहिए। तो हल्का भोजन आप इसमें भी वही सब्जी और रोटी का सेवन करिए, सलाद का सेवन करिए। फिर उसके बाद शाम का टाइम आता है, शाम को आप जो है फलों का सेवन करिए, रस का सेवन करिए, जूसेस निकलवा लीजिए और सूप का सेवन करिए। और सूप के बारे में मैं बताना चाहूँगा कि सूप जहाँ तक हो गर्म पानी, गर्म सूप जो है वो खाने के बाद सिप करते हुए आधे घंटे बाद भी पी सकते हैं। तो उससे क्या खाने का पाचन भी बना रहता है और पाचन भी होगा और शरीर जो है पाचक तो हमारे शरीर में जब पहुंचेंगे तो हमारा शरीर जो है उसमें शक्ति प्रदान होगी। और शाम को जहाँ तक हो बहुत हल्का भोजन आपको ग्रहण करना है, बिल्कुल हल्का भोजन ग्रहण करिए और कम से कम जब सोने चल सोने से दो घंटे पहले भोजन करना है। जैसे आप दस बजे सोते हैं, आप ग्यारह बजे सोते हैं तो नौ बजे कम से कम भोजन ग्रहण करिए। और भोजन ग्रहण करने के लिए बहुत हल्का भोजन लीजिए और कम से कम सौ कदम थोड़ी दूर अपना टहल के आइए। और प्रातः भ्रमण पे हमने आपको बताया नहीं कि प्रातः भ्रमण या शाम का किसी भी समय आपको कम से कम पाँच छः किलोमीटर का भ्रमण करना है और तेज चाल से। अगर आप ये इस, इतना कर रहे हैं तो मैं बताता हूँ आपको कि इस प्रक्रिया से, इस दैनिक दिनचर्या से आपको हार्ट की प्रॉब्लम, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, ये सारी प्रॉब्लम आपकी गायब हो जाएगी। अगर नियमित रूप से जो है अगर आप इसने इतना कर लिया आपने तो आपके अंदर चुस्ती दुरुस्त, चुस्त दुरुस्त बने रहेंगे और सारी समस्याएं का समाधान हो जाएगा। और पूरे दिन में कम से कम पानी आप जो है चार लीटर कम से कम पानी का सेवन करेंगे, इससे जो है आप स्वस्थ बने रहेंगे।